हाई इस प्रियांका यह वाचिंग इत्सिपल यह वीडियो क्लास 11 साइकलोजी के लिए है और इस वीडियो में मैं आपको कुछ मुहती इंपोर्टेंट कोश्चंज बताने वाली हूँ फ्रॉम चैप्टर वन तो चैप्टर नाइन ओके सो लेट्स टार्ट एक और बात बता में चांचेस थोड़े जादा ही in comparison to other questions ओके सो लेट्स टार्ट चैप्टर वन में stimulus and response के बारे में पता होना चाहिए है चैप्टर टू में what is correlation method इस पे आ सकता है चैप्टर थ्री में functions of nerve impulse यह अच्छा call ओके फिर चैप्टर फोर यू एंडी सीपी के बार में पता होना चाहिए एटिंग डिसॉर्डर जो ब्लूमिना और अनुरक्सिया नर्वोसा है उनके बार में पता होना चाहिए थर्ड कुशिए चैप्टर फोर में से जो important है वो है प्याजेट्स hypothetical deductive reasoning ओके चैप्टर फा चैप्टर 7 में first important question हो सकता है how is information processed through sensory short term and long term memory system okay question 2 जो इस में से important है discuss the term flash bulb memories and autobiographical memory okay चैप्टर 8 में से nativist theory के बार में पता होना चाहिए ब्रेंस्टरमिंग के बार में फिर चैप्टर 9 में से जो question important है वो है what is the basic idea behind Marcelo's hierarchy of needs explain with suitable examples okay तो इसमें proper ऐसे triangle बनाके और साथ में सारी चीज़े explain कर देना okay okay so इसी question के साथ important questions की वीडियो यहीं पे समाप्त होती है